ssc gd kya hai और कैसे मिलेगी नौकरी, किसे किसे किन किन पदों पर भर्ती प्रक्रिया होगी, कैसे मिलती है नौकरी, एज लिमिट क्या है, qualification क्या है और कितनी सैलरी मिलती है, क्या क्या करना होता है काम और क्या सिलेबस है, क्या लड़कियां भी इन पदों पर आवेदन कर सकती हैं। ऐसे तमाम तरह के सवाल आपके भी मन में आ रहे होंगे और उन सभी जो सवालों के सीधा जवाब हम लेकर आते हैं, कब से फॉर्म आवेदन किए जाएंगे और आपको नौकरी के लिए कौन-कौन सी किताबें पढ़नी पड़ेगी। और इस समय बेरोजगारी के दौर में बहुत सारे युवा और, अ, ऐसे युवक युवतियां थी जो एक सरकारी नौकरी की तलाश कर रही थी, जिनके लिए सरकारी नौकरी उनके लिए सब कुछ था। उनके लिए आज ये सीरीज यह वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने जा रहा है। तो आप लोग इस वीडियो के अंत तक बने रहेगा, क्योंकि आज हम ssc gd के संपूर्ण जानकारी देंगे, एच से लेके जेड तक के कैसे कैसे आवेदन करना है और नौकरी तक लेना है, कितनी चरण होगी, कौन कौन सी परीक्षाएं होंगी, इन परीक्षाओं में कहां कहां सेंटर मिलेगा, मैंने हर उस पहलू पर हम आपसे आज बात करने जा रहे हैं जो आप सभी के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर हम बात करें ssc gd की, तो यहाँ पर constable, BSF, CISF, ITBP, CRPF, NCB, SSF, AR मतलब असम राइफल, इन सभी के कुल 2022 में जो पद निकले गए हैं उनमें सबसे पहले है कि कैसे मिलती है नौकरी, माने नौकरी कैसे मिलती है, आप सभी के मन में सवाल आएगा। देखिए, नौकरी मिलने के लिए इसमें सबसे पहले ऑनलाइन परीक्षा होगी। ऑनलाइन परीक्षा के बाद क्वालिफाई करने के बाद आपसे फिजिकल परीक्षा होगी और बिना फिजिकल परीक्षा के हम सभी, आप सभी इसमें पास नहीं कर पाएंगे। मतलब आपके फिजिकल नहीं है और पेट एग्जाम अगर आपने नहीं क्लियर किया, भी बताएंगे क्या है आ, फिजिकल एग्जाम, इसका कैसे क्या इसकी प्रक्रिया है, तब तक आपको नौकरी नहीं मिल रही है। मतलब उम्मीदवार हिंदी अंग्रेजी किसी अनुभाग को अपनी योग्यता अनुसार हल कर सकता है। माने जो प्रश्न होंगे, जो ssc gd के जो प्रश्न आएंगे वो किस आधार पर होंगे, वे सभी हिंदी अंग्रेजी में किसी भाषा में आप होगा आप कर सकते हैं। दूसरा सवाल आप सभी के सामने आया है जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि एज लिमिट क्या है। तो एज लिमिट के बारे में आपको बता दूं, जो इसकी एज लिमिट है 18 साल से लेकर 23 साल। अगर व्यक्ति न्यूनतम उम्र 18 साल, अधिकतम उम्र 23 साल है, माने कोई व्यक्ति जो 18 साल की उम्र पूरी कर चुका हो और 23 साल से अधिकतम ना हो, वह इस आप में आवेदन कर सकता है। और अब इसमें एक आता है इस qualification क्या है, तो qualification के लिए टेंथ, माने उसको टेंथ पास होना चाहिए, माने वो कक्षा 10, अर्थात हम ये कह सकते हैं हाई स्कूल अगर वो पास है, अगर वो हाई स्कूल पास है तो वह इसमें आवेदन कर सकता है। आवेदन करने की जो तिथि है वो शुरू हो चुकी है, मतलब आवेदन जो प्रारंभ है वो 27 अक्टूबर 2022 से आवेदन चल रहा है और आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 30 नवंबर है। वो क्या है, 30 नवंबर 2022, ये आवेदन की अंतिम तिथि है। और एग्जाम जो होगा ये है कि एग्जाम परीक्षा कैसे होगी, वो सीबीटी मोड में होगी। कैसे होगी, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, माने ऑनलाइन एग्जाम होना है। कैसा एग्जाम होना है, ये ऑनलाइन परीक्षा होगी। और ये एग्जाम कब तक हो सकता है, एक सवाल आपके मन में आएगा कि परीक्षा आखिर कब तक होगी। तो जो परीक्षा है ये संभवतः जनवरी दो हज़ार तेईस में होगी और लोकसभा के चुनाव से पहले इसमें नियुक्ति भी मिल जाएगी और आप सभी को आपके मार्क के आधार पर, जो पदों को वरीयता के आधार पर आप सभी को नौकरी भी मिल जाएगी, लेकिन अगर आप मेहनत करते रहेंगे। आता है कि जीडी में कहाँ कहाँ आ सकती है परेशानी, जो जीडी परीक्षा है इसमें कहाँ कहाँ परेशानी आ सकती है। पहली बात, जो गांव से जुड़े हुए बच्चे हैं, जो ऑफलाइन क्लासेज पढ़ते हैं, उनके लिए ऑनलाइन टेस्ट देना सबसे बड़ा चैलेंज होगा। मैंने ऑनलाइन परीक्षा कैसे देनी है, पहली समस्या ये आएगी। उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। E-Learning With Durgesh के एप्लीकेशन में आप जाएंगे, वहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट प्रैक्टिस दे सकते हैं। जैसा कि परीक्षा में टेस्ट पेपर आते हैं, उसी तरह E-Learning With Durgesh के ऐप पर होगा। मैंने वो गाँव के बच्चे जिनको ये समस्या थी कि ऑनलाइन परीक्षा कैसे होगी, उनके लिए समस्या सुलझ जाएगी। दूसरी समस्या आती है कि उसकी जो फिजिकल कैसे तैयार किया जाए, उसकी शारीरिक योग्यता, उसकी जो शारीरिक दक्षता है, क्योंकि कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी होंगे जिनका जो पहली परीक्षा होगी तो पास कर जाएंगे, उत्तीर्ण कर लेंगे, लेकिन जो उनकी फिजिकल परीक्षा होनी है, जो उसमें उनको कहीं ना कहीं दिक्कत होती है। उसके लिए भी हम आपको बताएंगे कि फिजिकल एलिजिबिलिटी में क्या-क्या चीज़ें, महिला के लिए क्या है, पुरुष के लिए क्या है, रनिंग क्या है, चेस्ट क्या है, इन सभी पर हम आपके साथ मिलकर आज बात करने वाले हैं। कितनी मिलती है सैलरी, एक सवाल है, कॉमन है जो सभी के मन में आते हैं कि सर आखिर सैलरी कितनी होगी। तो यहाँ पर अगर सैलरी की बात करें तो यहाँ पे पे लेवल अट्ठारह हज़ार से लेकर उनसठ हज़ार नौ सौ रुपया तक है। अगर एनसीबी की बात करें तो इसमें पे लेवल थ्री है, इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक। मतलब अगर ओवरऑल सैलरी की हम बात करें तो यहाँ पर चालीस से पचास हज़ार रुपया पर मंथ आपकी एक सैलरी होगी। इसमें भी आपका जो कटाऊ, जो, जो आपकी तनख्वाह है उसमें कुछ, जो आपकी मंथली सैलरी मिलती है कुछ कटौती के बाद मिलती है, उसके लिए हम आगे जिक्र करेंगे। लेकिन औसत जो सैलरी होगी चालीस से पचास हज़ार रुपया पर महीना होगा। और क्या-क्या करना होता है काम, काम क्या करना होता है, जैसे इसमें अलग-अलग तरह के पोस्ट हैं, उन पोस्ट के बारे में बता दें हम। बीएसएफ है, सीआईएसएफ है, सीआरपीएफ है, एसएसबी है, आईटीबीपी है, एआर जिसे असम राइफल कहते हैं, एसएसएफ है, एनसीबी है। तो ये ऐसे ढेर सारे पद हैं, जैसे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है, सशस्त्र सीमा बल है और इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस है, असम राइफल है और सेक्रेटरियल सिक्योरिटी फोर्स है और एनसीबी, माने ये ऐसे पद हैं। इसका सिलेबस क्या है, अब हम इसके सिलेबस पे भी बात करते हैं आपसे, लेकिन उसके पहले जानते हैं क्या इसमें लड़कियां भी आवेदन कर सकती हैं। ये बहुत बड़ा सवाल आपके भी मन में आएगा, हमारे भी मन में आएगा कि क्या SSC GD में केवल लड़के ही आवेदन कर सकते हैं? जी नहीं, यहाँ पे लड़के और लड़कियां दोनों आवेदन कर सकती हैं। जी हाँ, लड़के और लड़कियां दोनों आवेदन कर सकती हैं। एक बात याद रहे कि जिस समय फिजिकल होगा, रनिंग होगा, उस समय यदि कोई भी महिला ने गर्भ धारण किया हो या वो प्रेग्नेंट हो, तब उसे फिजिकल टेस्ट देने से रोका जा सकता है, वंचित किया जा सकता है। इस बात का आप लोग को विशेष ध्यान देना होगा, जिसका एसएससी ने अपने नोटिफिकेशन में खास जिक्र किया है। आइए अब इसके बारे में अन्य बातें जानते हैं, इसका जो पाठ्यक्रम है, इसका सिलेबस क्या है। अब हम यहाँ पर एक एक करके अन्य तथ्यों के बारे में बताएंगे कि परीक्षा कैसे पास करनी है, परीक्षा में क्या-क्या कठिनाई आएगी। उसके पहले आप इस वीडियो को फटाफट अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को शेयर करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके आज ही बेल आइकन दबाइएगा, जहां SSC GD की संपूर्ण नोट्स आपको घर बैठे मिल सकती है। सबसे पहली बात, जो ये परीक्षा होगी, मतलब ये जो ऑनलाइन टेस्ट होगा, ये सीबीटी मोड में होगा। अब, अब ये जानकारी आपके लिए जरूरी है, हिंदी और अंग्रेजी दो भाषाओं में होगा और परीक्षा में एक बटे दो अर्थात जीरो दशमलव पाँच अंक नकारात्मक अंक होंगे। मतलब अगर आपने एक प्रश्न को गलत किया तो आपके आधे अंक काट लिए जाएंगे। कितने अंक परीक्षा में? जीरो दशमलव पाँच का नकारात्मक अंक होगा। परीक्षा का जो अंक होगा प्रत्येक प्रश्न ये दो अंक का होगा। जो प्रश्न होगा वो कितने अंक का होगा? दो अंक का एक सवाल होगा। माने एक सवाल सही करने पे आपको दो अंक मिलेंगे और अगर आपने गलत कर दिया तो जो आपका ये एक बटा दो का मतलब ऐसा नहीं एक बटा चार होगा, जो इसका कट परसेंटेज होगा एक बटे चार। एक सही करने पे दो अंक और गलत करने पे आपके आधा अंक काट लिए जाएंगे। और यहाँ पे कुल अस्सी सवाल होंगे जो दो अंकों के होंगे, अर्थात एक सौ साठ अंक का आपका परीक्षा होना है। इसके लिए जो समय है वो आपको कम मिलेगा, मतलब एक घंटा आपको समय मिलना है। आइए हम इसको प्लेन पेपर पर आपको समझाने का प्रयास करते हैं, पूरे पाठ्यक्रम को बताकर कि कैसे क्या क्या इसकी प्रोसेस होगी, कैसे आप लोग इस परीक्षा को पास करेंगे। इस वीडियो पे बने रहिएगा अंत तक। आइए हम इसके संपूर्ण जानकारी लेते हैं। पहला है, अगर हम बात करें विषय की, इसमें कौन-कौन से विषय होंगे, तो यहाँ पे एक टॉपिक आता है रीजनिंग का। शायद आप लोग को भी पता होगा रीजनिंग, सभी लोग इसके बारे में जानते होंगे रीजनिंग का। तो यहाँ पे जो रीजनिंग होगा वो यहाँ पर, यहाँ पे जो प्रश्न है, यहाँ पे मैं ऊपर प्रश्न लिख दे रहा हूँ, रीजनिंग के जो प्रश्न है उनकी संख्या होगी बीस। बीस प्रश्न रीजनिंग को होंगे। अगर अंक की बात करेंगे तो आपको मैंने ऊपर बता दिया कि एक प्रश्न जो होते हैं दो अंक के होंगे। कितने अंक के हो गए यहाँ पे आपके? चालीस अंक के हो गए। अब रीजनिंग के बाद अब आपका जीके आएगा। क्या आएगा? जीके, जिसे सामान्य अध्ययन कहते हैं। जो जीके के सवाल है वो भी बीस है, बीस सवाल होंगे। कितने अंक के होंगे? ये आपके भी चालीस अंक के हो जाएंगे। दूसरा है आपके मैथ। अगर हम बात करें जो प्रारंभिक गणित है, गणित में कौन से गणित? प्रारंभिक गणित, कक्षा दस स्तर का गणित होगा। ये भी यहाँ से भी आपके बीस सवाल आएंगे, इसके भी अंक कितने हो जाएंगे? चालीस। उसके बाद आपके पास भाषा का चयन होगा। भाषा के चयन में एक बार ध्यान देना होगा, यहाँ पे आप हिंदी भी ले सकते हैं और अगर आप चाहें तो अंग्रेजी का भी चुनाव कर सकते हैं, दोनों में से कोई एक। अब ये भी कितना होगा? ये भी बीस सवाल होंगे और इसके भी अंक क्या होंगे? चालीस। अगर प्रश्नों की संख्या की बात करें तो अस्सी प्रश्न होंगे जिनके कुल अंकों की संख्या एक सौ साठ होगी। अगर हम नकारात्मक अंक की बात करें, नकारात्मक अंक, जो नकारात्मक अंक है वो कितने हैं? एक बटे चार है, या अंक की बात करें तो जीरो पॉइंट फाइव जीरो अंक है। माने अगर आप गलत उत्तर देते हैं तो आपके काट लिया जाएगा। अगर हम समय की बात करें कि यहाँ पर जो समय है वो कितना है, यहाँ पे ध्यान से देखते हैं हम लोग। जो समय है आपका वो 60 मिनट का है, 60 मिनट। और परीक्षा जैसे होगी किस पे होगी, अगर हम बात करें एग्जाम की, अगर परीक्षा की बात करें तो परीक्षा सीबीटी मोड, जिसे हम ऑनलाइन एग्जाम कहते हैं। कैसे कहते हैं, ये ऑनलाइन एग्जाम मोड पर होगी, ठीक है। और उसके बाद अब आपको यहाँ पर सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, पूरा पाठ्यक्रम क्या है एक बार मैं आपको शॉर्ट में समझाने का प्रयास करूंगा। इसमें रीजनिंग आपको केवल प्रैक्टिस आएगी, इसके लिए आर के झा की किताब आपके लिए बेस्ट होगी। अरिहंत की आती है आर के झा की किताब, ऐसे बहुत सारी किताब मार्केट में है, लेकिन आर के झा की किताब आप पढ़ सकते हैं जो परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होंगी। हाँ, उसके लिए मैं सारी किताबें आपको सबके लिए बता देना कौन कौन सी किताबें आपके लिए सबसे बेहतर पड़ेंगी, क्योंकि उसके पहले आप लोग एक चीज़ ध्यान दीजिए, अगर आप घर बैठे नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो E-Learning With Durgesh के इस नंबर पर व्हाट्सएप करके सभी जानकारी ले सकते हैं। ये सभी क्लासेज जनपद जौनपुर से लाइव आपके लिए चलती हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं बुक के लिए। अब जीके के लिए आप लूसेंट किताब ले सकते हैं। लूसेंट किताब आपको मार्केट में एक सौ बीस रुपये की आएगी, एक सौ तीस रुपये की लूसेंट आएगी, और रीजनिंग भी सौ रुपये की किताब आएगी आर के झा की। गणित के लिए, गणित के लिए अगर अच्छी किताब की बात करें, बहुत सारे किताबें हैं, लेकिन आर एस अग्रवाल की किताब अगर बेसिक की बात करें आर एस अग्रवाल है, और एक लूसेंट की गणित आती है लगभग सौ रुपये की आती है, उसका नाम ही है प्रारंभिक अंकगणित। तो प्रारंभिक अंकगणित आपकी इस परीक्षा के लिए काफ़ी अहम और महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर गणित की बात करें, गणित काफ़ी लोगों को लगता है, डर लगता है कि गणित में क्या-क्या है, तो संख्या पद्धति होगी, संपूर्ण संख्या का ज्ञान होगा, दशमलव होगा, भिन्न की अवधारणा होगी, मौलिक अंकगणित होगा, परसेंटेज है, अनुपात समानुपात है, औसत, ब्याज, लाभ हानि, छूट, क्षेत्रामिति, समय और दूरी, अनुपात और समय, काम समय और दूरी, मतलब ऐसे सवाल हैं जो आपकी परीक्षा के लिए आ सकते हैं, मतलब ये आपके सिलेबस में भी है। और हिंदी की अगर हम बात करें, अंग्रेजी की बात करें, तो हिंदी अंग्रेजी के भी जो सिलेबस हैं हम क्रमवार रूप से आपको एक बार बता देंगे, ताकि यहाँ पर किसी भी जो अभ्यर्थी को किसी भी चीज़ों का समस्या का सामना ना करना पड़े। और आपके अस्सी प्रश्न में एक सौ साठ अंक है। अभी सवाल आता है कि सर इसका सेफ स्कोर क्या होगा, मतलब कितना अंक लेकर आए ताकि हम अगली परीक्षा के लिए उत्तीर्ण कर सके, ताकि हमें फिजिकल एग्जाम के लिए बुला। ये पेपर पर निर्भर करता है, कम गलत करना है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को सही करना है, आपके पास समय कम है। लेकिन अगर आप एक सौ दस अंक, अगर हम एक सौ दस अंक, अगर एक सौ दस अंक आप अर्जित कर लेते हैं, अर्थात आपके पचपन प्रश्न सही हो जाते हैं, तो आप अगली परीक्षा के लिए तैयारी करते हैं। सौ से अगर एक सौ दस अंक है कैटेगरी के हिसाब से, तो आप अगली परीक्षा के लिए आप तैयारी शुरू कर सकते हैं। कंप्यूटर आधारित परीक्षा में शॉर्ट लिस्ट किए जाने वाले जो है उसमें भूतपूर्व सैनिकों के लिए ऊंचाई, छाती, वजन की माप के जो पीटी, जो पीएसटी चरण है वो होगा, और उन सभी के लिए भी है। अंतिम चयन के लिए बात करें तो अंतिम चयन SSC GD constable परीक्षा के तीन चरण होते हैं। पहला चरण होता है चरण फर्स्ट, वो होगा सीबीटी एग्जाम, माने कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। दूसरा जो होगा पेट होगा, दूसरा चरण होगा पेट।
फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट होता। क्या होता है? फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा। उसके बाद एक विस्तृत परीक्षा होती है जो शारीरिक मानक दक्षता हो जाएगी और जैसे शारीरिक मानक परीक्षा कहते हैं। फिर आपके जो अगला होता है इसे पीएसटी भी कहते हैं, इसे पीएसटी एग्जाम भी कहते हैं। दूसरा जो होगा और जो तीसरा चरण होगा वो है आपका डीएमई। इसके मतलब जो विस्तृत परीक्षा होगी उसके बाद अभ्यर्थियों का अंतिम चरण होगा, उनका सिलेक्शन होगा। इन तीन चरणों से प्रत्येक अभ्यर्थी को गुजरना पड़ेगा। अब एक सवाल आ रहा होगा कि SSC GD ऑनलाइन में रीजनिंग, जीएस जी के माने सामान्य अध्ययन, गणित, हिंदी, अंग्रेजी इनको पढ़ना। एक सवाल आ रहा है सर जीएस में हमें क्या क्या पढ़ना है? मैं आपको एक बार बता दूं कि जीएस में आपको क्या क्या चीज़ें पढ़नी होगी। देखिए, भारत और उसके पड़ोसी देश माने भारत का भूगोल, खेल, इतिहास, भारत के संस्कृति और कल्चर, आर्थिक परिदृश्य, सामाजिक जो परिदृश्य है, भारतीय संविधान, विज्ञान, सामान्य विज्ञान, वैज्ञानिक अनुसंधान, ये आपके जीएस जीके के सिलेबस में है। इतना अगर आपने तैयार कर लिया तो आपको अब की बार वर्दी हमारे से कोई रोक नहीं सकता। इस वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक नहीं किया तो लाइक का बटन दबाइएगा। क्या आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर रहे हैं तो कमेंट करके बताइएगा कि आप किस जिले से हैं और कहां आवेदन, किस पद के लिए आवेदन करना चाह रहे हैं, मैंने कौन सा पद आप चाहते हैं। और सबसे बड़ी बात, E-Learning With Durgesh के फेसबुक पेज को फॉलो करिएगा जहां पे आपको संपूर्ण नोट्स मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आप सभी साथी इसके संपूर्ण नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, जहां पे आप durgesh sir सर्च करके E-Learning With Durgesh ज्वाइन करके सभी नोट्स फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। Online test E-Learning With Durgesh के ऐप पर होगा, जहां पे आपको ऑनलाइन क्लास भी मिल जाएगी। और उसके साथ साथ आप लोग जनपद जौनपुर से हैं तो आप वहां पे नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। इस वीडियो को सभी साथी मित्रों तक शेयर करिएगा। जय हिंद, जय भारत। अगर आपके मन में कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछेगा। फेसबुक को फॉलो करिएगा और इंस्टाग्राम पे E-Learning With Durgesh. आप सभी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो आप लोग का बहुत बहुत आभार। जय हिंद, जय भारत।